नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। हमारे घर में किसी व्यक्ति ने कुछ करवा रखा है क्या? कौन है वो लोग, उनके नाम क्या है, हमें उनके बारे में कुछ बताएं पंडित जी। जब हम परेशानियों में बहुत ज़्यादा घिर जाते हैं, जब हमें कुछ घर में ऐसे संकेत मिलना शुरू हो जाते हैं जो संकेत बिल्कुल अनभिज्ञ से है, ऐसे संकेत हमें कभी नहीं मिले हो, घर में बार बार कोई ना कोई बीमार बना ही रहता है, कोई काम हमारा नहीं बनता है, बस हम एक परेशानी, एक बाधा में फंसे रहते हैं कई दिनों से। चीज़ें एक वक्त के बाद सडन सब खराब होने लगा है, सब नेगेटिविटी, नकारात्मकता ही आ रही, कुछ ऐसी घटनाएं हो रही है, अप्रिय घटनाएं हो रही हैं जो घटनाओं के बारे में हमने कभी सोचा नहीं और समझा नहीं। तब हमारे मन में ये प्रश्न आता है कि शायद किसी ने कुछ हमारे घर पर और परिवार पर करवा रखा है। अब करवा रखा है तो किसने करवा रखा है और हमें क्या करना चाहिए? आपके मन में ये प्रश्न उठता है और आप मुझसे हमेशा ये बात कमेंट्स में पूछते हैं या मेरा जब भी किसी से कंसल्ट होता है तब भी वो मुझे ये बात पूछते हैं। अगर आप अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख, जन्म समय पता होना अनिवार्य है। अगर आप किसी भी बाधा में कई दिनों से हैं या आपको इस तरह के नकारात्मक या कुछ भी अप्रिय संकेत मिलती है या कोई नकारात्मक एनर्जी आप फील कर रहे हैं, तो सबसे पहले और मूलभूत से आपको एक चीज़ करने की आवश्यकता है कि मंगलवार और शनिवार के दिन आपके घर में आपको बजरंग बाण, हनुमान चालीसा और सुंदरकांड, मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ कि आप सुंदरकांड का पाठ अपने घर में नियमित आप स्वयं करें, किसी व्यक्ति के लिए नहीं कि हम एक मंडली बुलाएं और करें, आप स्वयं करें। या हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ करना शुरू करें। इसको करने से अगर घर में कोई नेगेटिव एनर्जी होगी तो वो बाहर आ जाएगी। दूसरा काम करना है, कपूर या गूगल बाजार मिल जाते हैं, नियमित अपने घर में जलाएं और पूरे घर में उसकी धूप दे। पूरे घर में कपूर जलाएं और जलाकर पूरे घर में घूमें सुरक्षा के साथ कि कहीं आग ना लगे। तीसरा है कि अपने घर में आप गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करें। पहले अध्याय से लेकर अठारह अध्याय तक कोई भी एक अध्याय नियमित पढ़ें, या तो अठारह दिन तक नियमित एक एक अध्याय पढ़ें, या आप ग्यारहवें अध्याय का पाचन कर सकते हैं। ये पहले आपको करना है। अब इसके बाद रही कि कौन लोग आपके घर में काला जादू ला रहे हैं या आपके मन में ये ये जितनी सारी आपके मन में भ्रम या भ्रांतियां हैं, इनको मन से निकाल दे, क्योंकि ये भ्रांतियां आपको और परेशान करेगा। कोई भी व्यक्ति का किसी के ऊपर कोई वश नहीं है। हाँ, हालात, पारिवारिक हालात, कुछ समय हमारा अप एंड डाउन सबके लाइफ में आता है, तो ये खराब समय है और हम खुद बहुत नेगेटिव एनर्जी क्रिएट कर रहे हैं, तो इस नेगेटिविटी से हम बाहर निकल।